नमस्कार दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है और इस वीडियो पे दो breakout stocks की बात करेंगे। swing trading, पोजिशनल ट्रेडिंग के लिए चार्ट एक्सप्लेनेशन समझने की कोशिश करेंगे, चार्ट को समझने की कोशिश करेंगे। इस वीडियो को अंत तक देखिए और इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके जाइए। सबसे पहले एबीबी इंडिया लिमिटेड की बात करेंगे तो डेफिनेटली आज इसमें डेली में एक अच्छा ब्रेकआउट मुझे देखने को मिला। उसके बारे में चर्चा करने से पहले ऑल डेटा को बहुत ज़रूरी है देखना। अगर आप ऑल डेटा को देखें तो स्टॉक में एक अच्छा स्ट्रक्चर आपको देखने को मिलेगा। अगर आप फॉलो करेंगे तो स्टॉक में यहाँ पे इंपल्सिव मूवमेंट लेने के बाद यहाँ से यहाँ तक एक टाइम वाइज करेक्शन आपको ज़रूर देखने को मिलेगा। और यहाँ पे जो ब्रेकआउट आपको देखने को मिला वो डेफिनेटली इस मार्च महीने में या मई महीने में इस साल के एक अच्छा ब्रेकआउट आपको यहाँ पे इस पॉइंट से देखने को मिला था। 52 वीक्स हाई पे है, नया हाई पे हाई बनते जा रहे हैं। डेली के चार्ट में अगर आप चलते हैं तो डेफिनेटली आज एक अच्छा ब्रेकआउट प्रीवियस स्विंग हाई को क्रॉस करके क्लोजिंग देने की कोशिश किया है। आप देख सकते हैं ये इसके मेजर रेजिस्टेंस एरिया था जिसके ऊपर एक स्ट्रॉन्ग बुलिश कैंडल के साथ क्लोजिंग मिला है। वॉल्यूम को नज़र दे सकते हैं, वॉल्यूम भी बेहतर, एक स्ट्रॉन्ग वॉल्यूम आपको एवरेज वॉल्यूम से ज़्यादा देखने को मिला। प्रीवियस जितने भी एवरेज वॉल्यूम है उससे बेहतर वॉल्यूम के साथ स्ट्रॉन्ग बुलिश कैंडल के साथ ब्रेकआउट देखने को मिला। मगर इसके जो हाई पॉइंट है वो 2375 है। इसके ऊपर अगर चलेगा तब जाके हम ऐड आउट कर सकते हैं, नया पोजीशन ले सकते हैं इसमें swing trading, पोजिशनल ट्रेडिंग के लिए। और दूसरी चीज़, मुझे एक चीज़ जो देखने को मिलते हैं, अगर आप फॉलो करेंगे तो स्टॉक में ये बार बार 50 एस एम ए को पा, पास आके सपोर्ट लेने की कोशिश करते हैं एंड उसके बाद यहाँ से बाउंस बैक देखने को मिलता है। ये कंटिन्यूसली 4 टू 5 टाइम्स देखने को मिल रहे हैं। तो डेफिनेटली एक अच्छा सपोर्ट बना के वो ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। मगर और एक चीज़ है, क्योंकि, क्योंकि ये जो हाई पॉइंट आज इसने बनाया है इसके ऊपर चलना इसलिए कारण है क्योंकि यहाँ पे एक अपसाइड चैनल आपको देखने को मिलेगा जिसे अभी भी वो रेजिस्टेंस मतलब रेजिस्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। ये इसका अपसाइड चैनल है, आप देख सकते हैं। और डेफिनेटली इसके ऊपर अगर क्लोज करके चलेगा तो डेफिनेटली हम यहाँ पे पोजिशनल ट्रेडिंग ले सकते हैं। जो वैल्यू है इसके डेफिनेटली 2375 के ऊपर नज़र रखना है। नेक्स्ट जो रेजिस्टेंस है इसके टारगेट्स है 2600 से लेके 2875। स्ट्रॉन्ग स्टॉप लॉस एरिया 2100 के नीचे है। आप देख सकते हैं यहाँ पे इस लेवल पे जो स्ट्रॉन्ग बुलिश कैंडल हुआ है इसके नीचे आप स्टॉप लॉस मेंटेन कर सकते हैं। नेक्स्ट जो स्टॉक है वो है Adani total gas limited. Definitely इसमें भी एक अच्छा ब्रेकआउट मुझे देखने को मिल रहा है। सबसे पहले मंथली का चार्ट अगर आप फॉलो करेंगे तो यहाँ से आपको पता चलेगा कि जो मेजर लास्ट हाई था इसके ऊपर ये ऊपर ट्रेड करने शुरू कर चुका है। और इसके all time high data, all time data को देखेंगे तो स्ट्रॉन्ग अपट्रेंड फेज में भी है।
स्टॉक। अगर डेली के चार्ट पे चलते हैं तो आज का सिचुएशन अगर आप देखें तो एक अच्छा ब्रेकआउट आपको यहाँ पे इस पॉइंट पे जो मेजर रेजिस्टेंस एरिया हुआ करता था इसके ऊपर ब्रेकआउट देखने को ज़रूर मिल रहा है, आप देख सकते हैं। देखिए वॉल्यूम उतना खास नहीं है तो यहाँ पे स्मॉल पोजीशन से आप कंटिन्यू कर सकते हैं। और सपोर्ट एरिया कहाँ पे है आप देख सकते हैं, जो प्रीवियस रेजिस्टेंस एरिया था डेफिनेटली ये इसके मेजर सपोर्ट एरिया है, लगभग 1550 के पास इस एरिया को आप मान के चल सकते हैं, ये इसके सपोर्ट एरिया है। तो यही आपके लिए स्टॉप लॉस बन सकता है। देखिए स्टॉक में भी अगर आप फॉलो करेंगे, अगर इस नेचर को फॉलो करते हैं तो 50 एस एम ए को बार बार सपोर्ट लेके जाने की कोशिश करते हैं। देखिए यहाँ पे भी आप देख सकते हैं, यहाँ पे 50 एस एम ए को सपोर्ट लेके ब्रेकआउट देने की कोशिश कर रहा है, ऑल टाइम हाई पे भी है। इसे भी आप swing trading पोजिशनल ट्रेडिंग के लिए नज़र रख सकते हैं। इसके जो टारगेट है या रेजिस्टेंस है 1770 के ऊपर ये और भी स्ट्रांग हो सकता है। 1985 से लेके 2140 इसके नेक्स्ट टारगेट कह सकते हैं, रेजिस्टेंस मेजर रेजिस्टेंस कह सकते हैं। स्टॉप लॉस एरिया 1550 के नीचे है, तो यहाँ इसके नीचे आप स्टॉप लॉस मेंटेन कर सकते हैं। अगर आपके नज़र में कोई breakout stocks है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख सकते हैं, जिससे हम जितने भी लोग ये वीडियो देख रहे हैं उसको भी पता चले। मैं भी कमेंट करने की कोशिश करूंगा। और ये वीडियो अगर, अगर अच्छा लगता है तो डेफिनेटली लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलिए, और जितना हो सके इस वीडियो को शेयर कर दीजिए जिससे और लोगों के पास पहुँचे और लोगों को भी हेल्प मिले। Thank you.